हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to add Facebook leads to Google Sheets for stationery business. तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि मेरा एक स्टेशनरी का बिजनेस है और अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए मैंने फेसबुक का इस्तेमाल किया है। मैंने फेसबुक पे एक पेज क्रिएट करके रखा है और इसी पेज पे मैंने एक लीड फॉर्म बना के रखा है। अब जैसे ही कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करता है और एक नई लीड मुझे मिलती है तो automatically उस लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में, ताकि मैं अपनी सारी लीड्स का यहां पे एक बैकअप रख सकूं। अब ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, फेसबुक लीड एड्स और Google Sheets के बीच में कनेक्शन, एक इंटीग्रेशन बना के। अब जब भी आपको फेसबुक पे कोई नई लीड रिसीव होगी तो automatically वो लीड की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में और सारी लीड्स का आप वहां पे एक बैकअप रख सकते हैं। इस पर हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी फेसबुक लीड एड्स और हमारी एक्शन एप्लीकेशन होगी Google Sheets. तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं कैसा automation फेसबुक लीड एड्स और Google Sheets के बीच में कि जैसे फेसबुक लीड एड्स पे कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो automatically सेम लीड की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। और ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Google Sheets और फेसबुक लीड एड्स के बीच में कनेक्शन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसा automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद आपको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट Workflow पे, और एक नया Workflow आपको यहाँ पे बनाना है। जैसे आप क्रिएट Workflow के बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस Workflow को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम दे देता हूं add stationery business leads to Google Sheets. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया Workflow बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर बेस्ड होते हैं। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए आपको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज हम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए आज का हमारा बड़ा सिंपल सा ऑब्जेक्टिव है कि एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि मेरा अपना एक स्टेशनरी का बिजनेस है और अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए मैंने फेसबुक पे एक पेज क्रिएट करके रखा है जिसका नाम है कैनवास स्टेशनरी, और इसी पेज पे मैंने एक लीड फॉर्म बना के रखा है।
अब जैसे कोई पर्सन उस फॉर्म को फिल करता है और एक नई लीड मुझे मिलती है तो automatically उस लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूँ गूगल शीट की रो में, ताकि सारी लीड्स का डेटा मैं यहाँ पे रख सकूँ। तो चलते हैं हम Pabbly Connect पे। सबसे पहले चूज करेंगे हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जिसका नाम है Facebook lead ads. Facebook lead ads में नई लीड मिलते ही इंस्टेंटली हमारा Workflow ट्रिगर हो जाएगा। तो ट्रिगर इवेंट हमारा होगा न्यू लीड इंस्टेंट। अब जैसी न्यू लीड हमको मिलेगी फेसबुक लीड एड्स से, तो उसकी डिटेल्स हम कहाँ रिकॉर्ड करना चाहते हैं, उसकी डिटेल्स हम रिकॉर्ड करेंगे गूगल शीट की रो में। तो एक्शन एप्लीकेशन हमारी होगी Google Sheets और एक्शन इवेंट हमारा होगा ऐड न्यू रो। आप देखिए Google Sheets और फेसबुक लीड एड्स दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले हम फेसबुक का अकाउंट कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। अब देखिए फेसबुक का अकाउंट मेरा ऑलरेडी लॉग्ड इन है न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं। तो इसी अकाउंट को मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, इसके बाद आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे, क्लिक करना आपको connect with Facebook lead ads. अब देखिए मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन था न्यू टैब पे, तो यहाँ पे हमारा ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब फेसबुक का अकाउंट कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद सबसे पहले आपको चूज करना अपना पेज जिस पे आप आज काम करना चाहते हैं और जिसका रिस्पॉन्स आप कैप्चर करना चाहते हैं Pabbly Connect के पास। तो देखिए जो मेरे पेज का नेम है उसका नाम है कैनवस स्टेशनरी। इस पेज पर मैंने एक लीड फॉर्म बना के रखा, आप देख सकते हो वो लीड फॉर्म भी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जिसका नाम है स्टेशनरी लीड्स फॉर्म। अब जैसे कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करता है तो मैं चाहता हूँ automatically मेरा Workflow ट्रिगर हो जाए और उसकी डिटेल सबसे पहले Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर ले। आप देख सकते हैं यही पेज मैंने यहाँ पे बनाया था कैनवस स्टेशनरी के नाम से। अब हम जाएंगे Pabbly Connect पे, लीड जेन फॉर्म भी मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अब जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, Pabbly Connect webhook रिस्पॉन्स का वेट यहाँ पे करने लग जाएगा। और देखिए Pabbly Connect यहाँ पे वेबहुक रिस्पॉन्स का वेट करने लग गया है और नोट पे हमको बोला है कि जैसे आप save and send test request के बटन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको करना है एक टेस्ट सबमिशन, मतलब एक टेस्ट लीड आपको जनरेट करनी है। और टेस्ट लीड हम जनरेट करेंगे meta for developers पे जाके लीड एड्स टेस्टिंग टूल की मदद से। और टेस्ट लीड यहाँ पे हम इसलिए जनरेट कर रहे हैं क्योंकि हम ये रियल टाइम में नहीं कर रहे हैं, मैं आपको ये रियल टाइम में लीड एड रन करके नहीं दिखा रहा हूँ, इसलिए यहाँ पे मेरे को एक टेस्ट सबमिशन करना पड़ेगा ताकि उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर ले वेबहुक रिस्पॉन्स की मदद से। तो चलते हैं meta for developers पे, लीड एड्स टेस्टिंग टूल पे। इसके बाद आपको नीचे आना है, क्लिक करना आपको lead ads RTO debug tool पे। और देखिए लीड एड्स टेस्टिंग टूल हमारे सामने ओपन हो चुका है। अब वही पेज और फॉर्म आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है और जैसे आप उस फॉर्म को फिल करेंगे, सबमिट पे क्लिक करेंगे तो automatically एक नई लीड जनरेट हो जाएगी टेस्टिंग टूल की मदद से। तो चलिए पेज हमसे करते हैं सिलेक्ट। पेज का नाम था हमारा कैनवस स्टेशनरी और फॉर्म का नाम था स्टेशनरी लीड फॉर्म। अब देखिए जैसे मैं प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करूंगा तो फॉर्म हमारे सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगा।
और देखिए फॉर्म हमारे सामने यहाँ पे ओपन हो चुका है जिसका नाम है कैनवास स्टेशनरी। लीड फॉर्म मैंने यहाँ पे बनाया, यहाँ पे लिखा है we will send you updates. Lead का फुल नेम है डेमो टेस्ट, ईमेल है demo at the rate Pabblytudes dot com और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। अब जैसे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा, सबमिट पे क्लिक करूंगा, आप देखेंगे automatically यहाँ पे एक नई लीड जनरेट हो जाएगी और उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा वेबहुक रिस्पॉन्स की मदद से। और देखिए यहाँ पे एक टेस्ट लीड जनरेट हो चुकी है। तो चलते हैं हम वापस Pabbly Connect पे और देखते हैं क्या वहाँ पे इस लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर करी है या नहीं। तो चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए यहाँ पे हमको वेबहुक रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। तो ये था लीड का फुल नेम डेमो टेस्ट, आप देख सकते हैं ये थी लीड की मेल आईडी और ये था लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने फेसबुक लीड एड्स को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे ही फेसबुक पे कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो automatically उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब सेम लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूँ गूगल शीट की रो में, तो अब गूगल का अकाउंट मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे, फिर आपको क्लिक करना है sign in with Google, choose करना आपको यहाँ से अपना अकाउंट जहाँ पे आपने स्प्रेडशीट क्रिएट करके रखी है, फिर आपको एक्सेस प्रोवाइड करनी है Pabbly Connect को गूगल शीट से कनेक्ट करने के लिए। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। आप देख सकते हैं हमारा गूगल का अकाउंट भी कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अब सबसे पहले हमको यहाँ पे चूज करनी है हमारी स्प्रेडशीट कि किस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट में आप लीड्स की डिटेल्स ऐड करना चाहते हैं। तो देखिए जो मेरी स्प्रेडशीट का नेम है उसका नाम है फेसबुक लीड्स डेटा। तो जाऊंगा मैं Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपनी स्प्रेडशीट फेसबुक लीड्स डेटा और जैसी ये स्प्रेडशीट मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करी है, जो भी कॉलम्स मैंने बनाए थे अपनी स्प्रेडशीट पे वो सारी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर ली, आप देख सकते हैं। और शीट हमारे सिस्टम ने automatically डिटेक्ट कर ली है क्योंकि एक ही शीट मैंने यहाँ पे क्रिएट करके रखी थी। अब वन बाय वन करके ये फील्ड्स हमको फिल करनी है और ये हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला था हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब फेसबुक लीड एड से, उसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है, जैसे आप इस फील्ड पे क्लिक करेंगे तो फेसबुक लीड एड्स जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था आपके ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो ये था लीड का फुल नेम, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप कुछ इस तरीके से। इसी तरीके से जो लीड की मेल आईडी थी वो भी मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप, और इसी तरीके से जो लीड का कॉन्टैक्ट नंबर था वो भी मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब क्या होता है और इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है ये डेटा automatically न्यू डेटा से चेंज हो जाएगा। इसका मतलब जब भी फेसबुक से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो automatically वो जो नई लीड आपको मिल रही है उसकी डिटेल्स automatically यहाँ पे आके अपडेट हो जाएगी। automatically हमारा वर्कफ्लो काम करने लगेगा और ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में और आपको कोई भी मैनुअल वर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर हम यहाँ पे ये डेटा मैनुअली टाइप कर देते तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, फिर हमारा वर्कफ्लो काम नहीं करता।
इसलिए मैपिंग करना होती है ज़रूरी प्रोसेस। अब देखिए डायरेक्टली मैं क्लिक करूंगा save and send test request के बटन पे, तो ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। और देखिए हमको एपीआई रिस्पॉन्स मिल चुका है। तो चलते हैं हमारी गूगल शीट पे और देखिए सारे लीड्स की डिटेल्स automatically यहाँ पे आके ऐड हो चुकी है। ये था लीड का फुल नेम, ये थी लीड की मेल आईडी, ये था लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। अब जब भी आपको फेसबुक पे जैसे कोई नई लीड रिसीव होगी तो automatically वो लीड की डिटेल्स यहाँ पे आके ऐड हो जाएंगी। इसका मतलब, इसका मतलब जो automation हमने बनाया है Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया है जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। जैसे फेसबुक पे नई लीड आपको रिसीव होगी लीड फॉर्म से, automatically उसकी डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। तो अगर आप भी इस Workflow का यूज़ करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.